Shalin Se Ladai Ke Baad Kya Vikas Ne मिला लिया है मंडली से हाथ? चलिए दोस्तों बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं Aditi शर्मा। तो दोस्तों इस वक्त लाइव फीड में हम देख रहे हैं कि विकास जाकर बैठ गए हैं कैप्टन्स रूम में, जो कि अभी है shiv thakare का, एंड जहां पूरी मंडली बैठी है, वहां पर सुम्बुल भी है, वहां पर निमृत भी है, स्टैन भी है, अब्दू भी है, सभी लोग वहां पर बैठे हुए हैं और विकास भी वहीं पर जाकर बैठ गए हैं। और इससे पहले विकास की शालीन से लड़ाई हुई है। दूसरी तरफ अर्चना ये प्रिडिक्ट करती नजर आ रही थी कि अब जब इसकी शालीन से लड़ाई हो गई है तो अब ये शालीन और उसके दोस्त यानी कि टीना, शालीन, प्रियंका, सृजिता, इन लोगों के साथ नहीं बैठेगा, अब ये मंडली में चला जाएगा। और यहाँ पर विकास मंडली के साथ ही बैठा नजर भी आ रहा है। हालांकि वहां कोई भी विकास से कोई खास बात करता नजर नहीं आ रहा, लेकिन फिर भी विकास वहीं चुपचाप बैठा हुआ है। तो दोस्तों क्या लगता है, क्या ये कहानी पलटेगी? क्या विकास भी मंडली की तरफ हो जाएगा? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।